Hello guys and welcome to my YouTube channel Tech Boy Mukesh. दोस्तों आज के वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि आप अपने iQOO Z6 Lite 5G के फ़ोन में किसी भी ऐप को हाइड कैसे करेंगे। कोई भी ऐप हो आप उसको हाइड कर सकते हैं बिना किसी एप्लीकेशन की मदद से, आप अपने सेटिंग से हाइड कर सकते हैं और जिसको आप हाइड कर देंगे उसको ओपन कैसे करना, अनहाइड कैसे करना, यह भी मैं आपको बताने वाला हूँ। सबसे पहले आप अपने फ़ोन में सेटिंग ओपन कर लीजिए। सेटिंग ओपन करने के बाद यहाँ पर आप लोगों को थोड़ा नीचे आना होगा। एक ऑप्शन आप लोगों को दिखाई देगा सिक्योरिटी का। सिक्योरिटी के ऑप्शन पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पे नीचे आप लोग थोड़ा आएंगे, प्राइवेसी एंड ऐप इंक्रिप्शन का ऑप्शन मिलेगा। यह ऑप्शन प्राइवेसी के अंदर भी मिल सकता है और सिक्योरिटी के अंदर भी। तो इस ऑप्शन पे आप लोग क्लिक करके अपना स्क्रीन पासवर्ड वगैरह इंटर करेंगे, वरना पासवर्ड नहीं बनाए तो यहीं से आप लोग बना लेंगे। इसके बाद यहाँ पे देख सकते हैं सारे ऑप्शन को पहले एक बार आप लोग जान लीजिए। जैसे ऊपर सबसे है डिसेबल प्राइवेसी पासवर्ड, तो डिसेबल प्राइवेसी पासवर्ड पर क्लिक करके पासवर्ड को डिसेबल कर सकते हैं। मॉडिफाई प्राइवेसी पासवर्ड पर क्लिक करके पासवर्ड को आप चेंज कर सकते हैं। इसके बाद नीचे हाइड ऐप का ऑप्शन है, हाइड ऐप पर आप लोग क्लिक करके किसी भी ऐप को हाइड कर सकते हैं। और यहाँ पे अगर आपके भी फ़ोन में ऊपर दोनों दो ऑप्शन दिए हुए हैं व्यू हिडन ऐप का, अगर आप लोग इनको ऑन कर देंगे दोस्तों तो जितने भी एप्लीकेशन को आपने हाइड किया उनको अगर आप ओपन करेंगे तो यहाँ पे पहले पासवर्ड इंटर करेंगे तभी ये ओपन होगा। तो चलिए हाइड कर देते हैं व्हाट्सएप को भी, यहाँ पे फेसबुक को, फाइल मैनेजर को, और यहाँ पे कुछ एप्लीकेशन को हाइड कर देते हैं। इसके बाद आपको दिखाते हैं हाइड एप्लीकेशन होने के बाद किस तरीके से ये ओपन करना है इसको। यहाँ आप देख सकते हैं यहाँ पे हाइड हो चुका है। यहाँ आप देख सकते हैं पाँच छः एप्लीकेशन हमने हाइड किया, आप लोगों ने देखा। यहाँ पे होम स्क्रीन पे नहीं दिख रहे हैं। अब इन जिन एप्लीकेशन को आपने हाइड किया उनको अगर ओपन करना है तो दो फिंगर एक साथ नीचे से ऊपर की तरफ स्लाइड करना है। स्लाइड करने के बाद जो पासवर्ड हमने ऑन किया था तो पासवर्ड जो भी बनाए हैं वो इंटर करेंगे। यहाँ पे देख सकते हैं हाइड एप्लीकेशन दिखाई देने लगते हैं। अगर आपको वीडियो इंपॉर्टेंट लगे तो वीडियो को लाइक ज़रूर करिए और चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर करिए।